हर काम्यावी पर तुम्हारा नाम होगा तुम्हारे हर एक कदम पर दुनिया का सलाम होगा और मुश्किलों का सामना हिम्मत से करना एदोस्त देखना वक्त भी एक दिन तुम्हारा गुलाम होगा नमस्कार दोस्तों MK Sir Inspiration के एक और बहतर वीडियो में आप सभी का स्वागत है दोस्तों आज का जो टॉपिक है वो बहुत ही गंभी टॉपिक है और आज के समय में इस्टूडेंट के यही में प्रॉब्लम है सो आज का जो टॉपिक है वो है कि How to solve Physics Numericals कि Sir हम Physics के Numericals को कैसे बनाएं क्योंकि बहुत सारी स्टूडेंट ऐसे होते हैं जिने Physics Subject के नाम से ही पसीना आ जाता है वो क्या होता है उन्हें ऐसा लगता है कि physics subject बहुत ही डराऊना है numerical देखकर डर जाते हैं पसीने छूड़ जाते हैं और ऐसा बोलते हैं कि सरी बहुत ही boring subject है तो सबसे पहले मेरे भाई आप अपनी मांसिक्ता को बदलें क्योंकि कोई भी subject boring नहीं होता है लेकिन इसमें आपकी गलती है क्योंकि आपको तरीका ही नहीं पता कि किस तरह से इसमें numerical को solve करते हैं किस तरह से चीजों को तयार करते हैं तो आज हम इसी topic पर discuss करने वाले हैं और वीडियो को complete देख लेना और आज के बाद अब जब board exam में बैठेंगे या किसी exam में बैठेंगे तो ये आपके दिमाग में होगा ही नहीं कि physics में actual कोई difficult topic है या physics एक difficult subject है आज के बाद डरने की जरूरत ही नहीं है क्योंकि देखना दूस्तों दो तरीके student होते हैं एक student होता है कि बहुत ही hard work करता है दिन रात मेहनत करता है दूसरा क्या उसके आधे मेहनत करता है प्लस hard work के साथ-साथ वो smart work भी करता है यहीं को नहीं पता कि actual में इसका numerical solve करने का सही तरीका क्या है दूसरे को पता है कि भाई साथ numerical solve करने का सही तरीका क्या है तो यहीं से अंतर हो जाता है है ना और यही आपको आज हम समझाने वाले हैं तो यहां से कुछ basic से step है जो आपको follow करने चाहिए और दावे के साथ कह रहा हूँ अगर वीडियो को आपने complete देख लिया तो आज के बाद ऐसी कोई समस्या नहीं होगी आपके साथ फर्स्ट इस्टेप है दोस्तों formula में भाई शुरुवात कहां से करना है formula कुछ student है नहीं पता हो गया कि एक वस्तु क्या है किसी लेंस से इतने centimeter की दूरी पर रखी है उसका वास्तु कितना क्या है इतना गुना प्रतिविम बड़ा बन रहा है क्या बन रहा है तो उनको पता ह physics में क्या होता है दूस्तों formula से तो भाई आप उपर की पूरी picture एनी scene समझ में आ जाती है अगर formula पता चल गया तो क्या है आधी problem solve है ना suppose that आप क्या है किसी medical store पर चले जाए या फिर किसी hospital में चले जाए और डॉक्टर सहाब से बोलिए कि डॉक्टर सहाब हमें तकलीफ है ह हमको दवाई दे दीजिए डॉक्टर सहाब बोलेंगे कि भाई साब आपको क्या problem है तो बोल देजिएगा नहीं डॉक्टर सहाब हम बीमारी नहीं बताएंगे बस आप दवा दे दीजिए तो क्या बोलेंगे वो भी बोलेंगे ना कि सठिया गया है पगला गया है क्योंकि तो स्तों आप को अगर जो आपकी बीमारी है बीमारी जब आप बताइंगे तो जो डोक्टर साहब हैं वो भी क्या होते हैं कि उस बीमारी में कौन सा फारमूले वाला जो मेरीडिसीप है वही देखकर आपको देंगे है ना ऐसा बीना फार्मूले के तो काम होना ही नहीं है वहे चीज आपको यहां से क्या करना है समझना है यहनी फार्मूला मेन होता है ठीक इसलिए फार्मूले को आप सबसे पहले तैयार करिए अगर इसमें भी जंजट है डोंट वरी हमने आलरेडी पांच से हाँ चार से पांच वीडियो बना दिया है इस पे फार्मूले पर एक तो ट्विल्थ फिजिक्स का पूरा का पूरा बना दिया है इसके डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा एक बेसिक फिजिक्स पार्मूला वो भी बता दिया है भाई साब मेहनत दो करना पड़ेगा ऐसे ही कुछ नहीं होगा ठिक दूसरा है दोस्तों कॉंसेप्ट कॉंसेप्ट की बात करें संकल्पना या अवधारणा दिखें आप स्कूल में सुने होंगे जादा तर क्या है कोई भी टीचर कोचिंग में जाओगे बोलेंगे भाई साब पहले कॉंसेप्ट समझेए स्कूल में कहेंगे मेरे दोस्त क्या है कॉंसेप्ट समझना है ठिक कि मेरे बच्चे सबसे पहले आप कॉंसेप्ट को समझेए concept तयार करिए, इसका concept अच्छे से समझे, तो ये actual में है क्या concept, concept है क्या, आपके mind में चलने वाली एक प्रकिरिया होती है, concept, जिसे आपने देखा कि हाँ कोई आवेश है, इस बिंदू पर रखा है और इस पे इतना बल कारी कर रहा है, तो बैदू छेट की तीवता कि आपके दिमाग में गुजने लगा, कि भाई साब यहां पर एक आवेश रखा है, यहां पर क्या है, बल इस पे लग रहा है, और इसे यहां तक ले जाना है, तो बैदू छेट की तीवता कितनी होगी, तो यह concept होता है दोस्तों, है ना, concept क्या होता है, आपकी जो IQ पावर होती है, concept समझ में आ गया, है ना, उसके बाद क्या होता है, कि easy examples, आपको करना क्या है, आपको करना क्या है, फिजिक्स में आप जब बैठते हैं, तो सबसे पहले हमने बताया ना, formula, concept, plus क्या करना है, easy examples है, यनि उस किताब में जितने, कोई भी books होए रहा है, उसमें जितने भी easy examples है पहले उनको आप बार-बार practice करिए, दो-चार example, minimum क्या है, तेन से चार example आप practice कर लीजिए, वो जो easy वाले हैं, जब easy वाले आप example करेंगे, numericals करेंगे ना, तो धीरे-धीरे आपके अंदर confidence होगा, है ना, धीरे-धीरे confidence आएगा, कि yes, I can do this, कि यह मैं कर सकता हूँ, और definitely आ क्या है, हमने बताया ना, सबसे पहले easy example, कुछ student ऐसे भाग जाते हैं, खतरना कोशन है, देख के ही बेहोश, ऐसा काम नहीं चलेगा, सबसे पहले हैं, हमने बताया ना, कि easy examples, जो भी easy examples हैं, उनको pick करिए, ठीक, और उसी को थोड़ा मेहनत करिए, देखिए बार-बार, फिर उसके बाद क्या करना है, difficult example, यनि यहाँ, easy say, difficult, भाई साब क्या है, कि जैसे बच्चा है, कि भाई, ऐसा तो है, कोई पैदा हुआ, भागने लगा, है ना, कोई पैदा हुआ, भागने लगा, तो वो क्या है, उसकी जो stage है, वस्थाएं है, धीरे-धीरे चलने की, वो भी क् तुम नहीं रहोगे, उसको देखेगा, गाली देदेगा, क्योंकि उसने practice कर लिया है, तो यहीं चीज होता है, दोस्तों, आप difficult examples करना, कब करना, जब आप easy, कम से कम 3-4 easy examples कर लिजिए, फिर क्या करिए, difficult example, उसको ढग कर माले जिए, अपने से practice करिए, एक बार देख लिज यहां से आप क्या करिए, अब jump कर जाए, कोद जाए, क्या है, आंकिक प्रश्ण में, जहां पर solution नहीं है, वहां पर जाए, लेकिन वहां पर भी आपको क्या करना है, कि easy numericals, जो आसान से numericals हैं, पहले जो अपने practice किया था, उसको देखिए, जो आसान वाले हैं, सारे numericals को cover क करने का परियास करिए, और धीरे-धीरे concept clear होता चला जाएगा, धीरे-धीरे confidence बढ़ता चला जाएगा, और आपको लगेगा कि yes, मैंने तो कर लिया, और अब तो भाई साहाब, physics को क्या है, अब तो physics को जहां से देखेंगे numerical, पोस्ट माडम करके छोड़ेंगे, तो उसके बात करना क्या है दुस्तों, फिर अपको क्या करना है, difficult numericals, यहनि इजी से आप आएंगे difficult numericals में, यहनि जो क्या है, tough label के numericals होते हैं, उनको देखना है, और इस तरह से क्या हो जाएगा, पूरा complete आपका concept तयार होता चला जाएगा, और आप उस काबिल बन गये हैं, कि बैठ आप मेहनत करिए, इस तरह से आप numericals को physics के numericals को बना पाएंगे, और इस चीज को आप देख लिजे, उसके बाद आना फिर बताना कि सर आपने बताया, और यह काम नहीं किया, और regular हम यहाँ से 12 की वीडियो अपलोड कर रहे हैं, और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे, अगर वीडियो में मज़ा आई हो, वीडियो पसंद आई हो, तो प्याद से एक लाइक कर देना, मिलते हैं किसी और मजदा टॉपिक के साथ, लव यू, बाए-बाए, टेक केर,